नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, जीवन में वही व्यक्ति खुश रह सकता है, प्रसन्न रह सकता है, सफलता प्राप्त कर सकता है जो स्वयं का मूल्यांकन खुद करता है, और वो व्यक्ति कभी भी सुखी नहीं रह सकता है जो सिर्फ दूसरों का मूल्यांकन करता है। यदि जीवन में सफलता चाहते हैं, खुशी चाहते हैं, तो अपना स्व अवलोकन करिए, अपने भीतर झांकिए। बुरा देखन में चला और बुरा न बुलिया कोई, घट खोजा जो अपना हमसे बुरा न कोई। ओम नमो नारायण। अगस्त 2024 बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा ये राशिफल? मंथली है और बारह के बारह राशियों के लिए है। Monthly rashifal प्रारंभ करूं इससे पहले गुरु महाराज जी के श्री चरणों में प्रार्थना। वंदे बोधमयम नित्यम गुरुर शंकर रूपिणम यमाश्रित वक्रो अपि चंद्रो सर्वत्र वंदते। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्। संपूर्ण राष्ट्र को स्वतंत्रता दिवस के साथ साथ श्रावण शिवरात्रि, हरियाली अमावस, नाग पंचमी, रक्षाबंधन और श्री जन्माष्टमी की मेरी ओर से आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। महादेव और महादेव राष्ट्र के सभी नागरिकों को सुख समृद्धि वैभव के साथ साथ मनोअभिलाषाओं की पूर्ति करे, उनके श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। इस महीने 2 अगस्त को श्रावण शिवरात्रि है, 4 अगस्त को हरियाली अमावस्या है, 9 अगस्त को नाग पंचमी है, 15 अगस्त को 78वां स्वतंत्रता दिवस है और 19 अगस्त को रक्षाबंधन और 26 अगस्त को जन्माष्टमी का पावन पर्व है। ये महीना पर्व से भरा हुआ है और ये राष्ट्र पर्वों का राष्ट्र है भाई। यहाँ हर रोज कोई न कोई पर्व है। 22 जुलाई से श्रावण प्रारंभ हुआ था और अगस्त के महीने में 3 सोमवार मिलेंगे, क्योंकि इस बार श्रावण में 5 सोमवार है। महादेव को मनाने के लिए क्या करें सावन में, इस बार का ये वीडियो बहुत खास होगा, क्योंकि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, संतान और परिवार की संपूर्ण परेशानियों का निवारण कैसे हो, इस वीडियो में अगस्त के महीने में जो 3 सोमवार है, अद्भुत उपायों के साथ मैं खजाना लेके आया हूं आपके लिए कि कैसा रहेगा अगस्त 2024 का महीना आप सभी के लिए। मित्रों साथियों, वीडियो बहुत पहले डालेंगे तो ये भी मैं जानता हूं कि इसमें 2 सोमवार आपको और मिल जाएंगे, क्योंकि ये वीडियो आपके पास में मेरे हिसाब से 18 तारीख तक पहुंच जाएगा, उससे पहले भी आ सकता है। मेरे जीवन भर के अनुभव जो हमारी सांसारिक समस्या उनका समाधान कैसे हो, सटीक उपाय लेके आया हूं। पारिवारिक सुख शांति के लिए, संतान सुख के लिए, कारोबार में सफलता के लिए, नौकरी में उन्नति के लिए और स्वास्थ्य संबंधी संपूर्ण परेशानियों के लिए प्रत्येक राशि के लिए अद्भुत उपाय है। राशिफल के साथ साथ अगस्त 2024 के इस वीडियो में उपायों का खजाना रहेगा। तो हर राशि के लिए मैं अलग अलग उपाय बताऊंगा और अद्भुत उपाय है जो मेरे द्वारा स्वयं ने परखा तभी मैंने उपाय बताया। अब राशिफल पे आऊं उससे पहले अगस्त के महीने में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या, मैं इसकी चर्चा कर लेता हूं। सूर्यदेव 15 अगस्त 2024 तक कर्क राशि में संचरण करेंगे। 16 अगस्त 2024 को सूर्यदेव सिंह राशि में संचरण करेंगे। मंगलदेव वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और 26 अगस्त को मंगलदेव मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। बुधदेव इस समय सिंह राशि में है, यानी 19 जुलाई से बुधदेव सिंह राशि में आए हैं, लेकिन 5 अगस्त को सिंह राशि में वक्री अवस्था में संचरण करेंगे और 22 अगस्त को वक्री अवस्था में कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। 28 अगस्त को बुधदेव कर्क राशि में मार्गी होंगे। बृहस्पतिदेव वृषभ राशि में है, शुक्रदेव माह के आरंभ में सिंह राशि और 24 अगस्त से कन्या राशि में संचरण करेंगे। शनिदेव स्व राशि कुंभ में, राहुदेव मीन राशि में और केतुदेव कन्या राशि में अगस्त 2024 में ग्रह नक्षत्रों का संचरण जो मैंने बताया वो इस प्रकार है। अगस्त 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा, ग्रह नक्षत्रों का राशि परिवर्तन का किस क्षेत्र में क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, किन किन क्षेत्रों पर विशेष सावधानी बरतनी है, क्या भाग्य आपकी पक्ष में दस्तक देगा, क्या है आपके लिए भाग्योदय का खास मंत्र, इन विषयों पर नक्षत्र गणनाओं के आंकलन के साथ साथ पुनः मैं याद दिला रहा हूं कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार की स्थिति कैसी रहेगी, इस पर विस्तार से चर्चा करूंगा। ये जो राशिफल है वो आपके चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन मैंने कोशिश की है कि आप लगन से भी अपना राशिफल देख सकते हैं। यदि आपकी मेष राशि है तो ये राशिफल आपके लिए सटीक रहेगा और आपके लिए मेष लगन है तब भी ये राशिफल आपके लिए सटीक रहेगा, लेकिन चंद्र राशि से राशिफल देखना ज्यादा अनुकूल रहता है। राशिफल युवाओं के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी है, बच्चों के लिए भी, सबके लिए ये राशिफल है। मित्रों साथियों, राशिफल मेरे अनुभव के आधार पर मेरा आंकलन है, दावा नहीं है। मैं अपने भाव अपने राष्ट्र के सामने प्रस्तुत करने आता हूं, दावा करने नहीं आता हूं। हर हमेशा कहता हूं सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास में, और ये जनरल प्रोडक्शन है। आप जानना चाहते हैं कि आपके लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। लेकिन इस बार का वीडियो अपने आप में अद्भुत रहेगा। अब मैं बात करूंगा राशि चक्र भ चक्र की आठवीं राशि वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से राशिफल का क्या संकेत दे रहा है, कैसा रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए नक्षत्र गणनाओं के आधार पर अगस्त 2024 का महीना। वृश्चिक राशि आठवीं राशि है, इसका जो चिन्ह है वो बिच्छू है। राशि अधिपति मंगलदेव है, ये एक स्थिर राशि है। वृश्चिक राशि वाले जातक अपने शांत और विनम्र व्यवहार से पहचाने जाते हैं। ये एक जलीय राशि है। इस राशि के भाई बहन अपने अनुभव और अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए जीते हैं। बहुत संवेदनशील राशि है। ये लोग भीतर से बहुत कोमल होते हैं, लेकिन बाहर से बड़े कठोर होते हैं। लेकिन जीवन में ऐसे व्यक्ति बड़े कीर्तिमान बनाते हैं, इनको आसानी से हराया नहीं जा सकता। साथ वृश्चिक राशि के लोग किसी भी स्थिति में अपने सामने वाले पर प्रभाव छोड़ना पसंद करते हैं। इनके शत्रुओं की तादाद बहुत अधिक होती है, लेकिन शत्रु कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इस राशि के जातक सिद्धांतों के लिए संघर्ष करते हैं। नए नए परंपराओं या से प्रेम या लगाव होता है। इनकी प्रकृति लोगों को चुनौती देने वाली होती है और ये बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं। अब वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से, गोचर के हिसाब से कैसा रहेगा? क्या खुशियां मिलेगी? क्या अपनों का साथ मिलेगा? क्या नौकरी में अनुकूलता आएगी? क्या व्यापार में सफलता मिलेगी? या कैरियर और एजुकेशन में भागदौड़ करनी पड़ेगी? कैसा रहेगा स्वास्थ्य? परिवार का वातावरण कैसा रहेगा? ये सारी जानकारी अगस्त 2024 के महीने की मैं आपको दूंगा। लेकिन उससे पहले राशिफल पे आऊं, उससे पहले मित्रों वृश्चिक राशि के जातक जातिकाओं के लिए पूरे महीने ग्रह गोचर किस तरह का रहेंगे इसको थोड़ा समझ। वृश्चिक राशि के राशि अधिपति सूर्यदेव दसम भाव के स्वामी कर्क राशि नौवें भाव में संचरण कर रहे हैं और 16 अगस्त से दसम भाव स्वराशि सिंह में संचरण करेंगे। बुधदेव 22 अगस्त को वक्री अवस्था में कर्क राशि नवम भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्रदेव बारहवें और सप्तम भाव के स्वामी होकर दसम भाव दसम भाव में बुधदेव के साथ लक्ष्मी नारायण योग में संचरण करेंगे। शुक्रदेव 24 अगस्त को कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। चतुर्थ भाव में स्वराशि कुंभ में संचरण शनिदेव, बुधदेव और शुक्रदेव की परस्पर आपस में दृष्टि संबंध भी है। राहु मीन राशि पंचम भाव और केतुदेव कन्या राशि ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। यह है वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त 2024 के महीने में ग्रह नक्षत्रों का संचरण। अब मोटा मोटा इन ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से मैं बात करूं तो वृश्चिक राशि वालों के लिए चतुर्थ भाव में ससनामक पंच महापुरुष योग में शनिदेव का संचरण है, तो चतुर्थ ढैया से तो डरने की जरूरत है ही नहीं। यह समय शानदार लाभ सफलता का संकेत दे रहा है। मोटा मोटा जिसमें मैं देखूं, चाहे वो आर्थिक पक्ष हो, चाहे कैरियर हो, चाहे कारोबार हो, समस्या का समाधान साथ के साथ करेंगे।
कामकाज, कारोबार के आने वाली संपूर्ण बाधाओं से मुक्ति पाएंगे। अपने विरोधियों पर आप हावी रहेंगे और उन्हें उन पर आपकी विजय प्राप्त करेंगे। ऋण संबंधी मसलों का निपटारा होगा, पुरानी बीमारी से निजात मिलेगी। व्यावसायिक तौर पर प्रसिद्ध को अपने मेहनत के बल पर बेहतर बना सकने में आप अवसर मिलेगा। कार्यक्षेत्र पर आपका प्रभुत्व और आपका नियंत्रण बना रहेगा। आपको यात्रा करने का मौका मिलेगा जिसमें आपको व्यावसायिक लाभ प्राप्त होगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। सूर्यदेव दसम भाव के स्वामी होकर नवम भाव में कर्क राशि में विराजमान और 16 अगस्त से सूर्यदेव स्वराशि सिंह में दिग्बली अवस्था में दसम भाव में संचरण करें। नवीन कारोबारी संबंधों का आर्थिक लाभ मिलेगा। कार्य व्यवसाय को नई दिशा और गति मिलेगी। समाज परिवार से शुभ फलों की प्राप्ति होगी। पिता पक्ष आपके लिए मजबूत होगा और पिता को उन्नति का अवसर प्राप्त होगा। कार्यक्षेत्र पर आपकी रचनात्मक और स्व शक्ति से वृद्धि होगी। त्वरित निर्णय सही दिशा में लेने में सक्षम रहेंगे। 26 अगस्त के बाद मंगलदेव अष्टम भाव में गोचर करेंगे। मंगलदेव का यह गोचर आपके निजी जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित करेगा। आप विवाहित हैं, इस दौरान आपको अपने जीवन में उतार चढ़ाव की स्थिति दो चार होना पड़ सकता है, यानी उठापटक का सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी से मनमुटाव हो सकता है, इस बात का ध्यान आपको रखना होगा। अपने व्यवहार को संतुलित रखें। पारिवारिक सदस्यों से तालमेल बनाकर चलना बहुत जरूरी। अत्यधिक आत्मविश्वास, अकारण क्रोध और अपने एटीट्यूड पर काबू रखना होगा। आप ईमानदार है, इसका यह मतलब नहीं कि आपका साथी चोर है। इस बात को अपने दिमाग में बिठा दीजिएगा, क्योंकि आपका स्वभाव है कि आप अपनी ईमानदारी का ढिंढोरा ही पीटते हैं, लेकिन जो आपके साथ हैं, जो आपके आगे पीछे, जो आपके साथ काम कर रहे हैं, वो भी ईमानदार हो सकते हैं। इस नीति को आपने समझ लिया तो आपका ये महीना अच्छा बीतेगा। वैसे समय अच्छा है, यदि आप रणनीति बनाकर अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए आगे बढ़ेंगे तो उत्तम अवसर मिलेंगे। इस महीने आपकी आर्थिक स्थिति उत्तम रहेगी। धन प्राप्ति के अनेक अनेक स्रोतों का लाभ मिलेगा। एजुकेशन के क्षेत्र में मेहनत के अनुसार परिणाम प्राप्त होंगे। भाग्य अच्छा संकेत दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे और भाग्य पक्ष में होने से लोग आपकी प्रशंसा भी करेंगे। कारोबार के क्षेत्र में उच्च शिखर हासिल भी करेंगे। वृश्चिक राशि वाले शनिदेव तृतीय और चतुर्थ होकर चतुर्थ भाव ससनामक पंचमहापुरुष योग में विराजमान है। यहाँ शनिदेव आपको मेहनत कराएंगे, परिश्रम कराएंगे, खाली नहीं बैठनेंगे और आपको मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल भी मिलेगा। इस दौरान आप अपने सामर्थ्य, शास्त्र पराक्रम में वृद्धि होगी। छोटे भाई बहनों से मधुर संबंध बनेंगे और उन, उनसे सहयोग की प्राप्ति होगी। इस माह खेल, शारीरिक फिटनेस जैसे जिम है, एथलेटिक्स है, व्यायाम संबंधी गतिविधियों में हिस्सा ले सकते हैं। प्रॉपर्टी के काम में अच्छा लाभ मिलेगा, परंतु आपकी तुनक मिजाजी, बिना कारण क्रोध, केवल अपनी को ही सही समझना, मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, इससे, इस कारण से आपको बहुत सी परेशानी आएगी। ये परेशानी नहीं आई इसलिए बता रहा हूँ। यदि आपकी तुनक मिजाजी है, बिना कारण क्रोध है, केवल अपने को ही सही मानते हैं, तो आपको उठापटक और परेशानी का संकेत है। इन दो तीन, तीन या दो तीन बातों को सुधार लेंगे तो अगस्त का महीना हर दृष्टिकोण से आपके लिए लाभ का संकेत दे रहा है। रोजगार को लेकर भाग्यशाली रहेंगे, नौकरी के क्षेत्र में अच्छा रहेगा, कामकाज व्यवसाय पैसों की आवक अच्छी रहेगी। रिश्तों की बात करो तो साथी आपको खुश रखेगा, जीवन साथी की ओर से मनोनुकूल प्रसन्नता के समाचार मिलेंगे, संतान पक्ष शानदार रहेगा। निजी जीवन में साथियों में, निजी जीवन में बड़ी शालीनता का परिचय आपने दे दिया। निजी जीवन में साथियों को आपने यदि शालीनता का परिचय दिया, शालीनता यानी भाषा में अनुकूलता रखी, मीठा बोले, उन्हें समझने की कोशिश करी, तो निजी जीवन बड़ा अच्छा रहेगा। आपके साथी आपके साथ कंधा से कंधा मिलाकर खड़ा रहेंगे और निजी जीवन के रिश्ते विवाह में भी बदल सकते हैं। पैसे टके को लेकर यह महीना आपके लिए अच्छा रहेगा, परंतु जीवन साथी और स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। ये मोटा मोटा है साथी, मोटा मोटा। अब जब ये ग्रह योगायोग अगस्त के महीने में दृष्टि संबंध, युति संबंध स्थापित करेंगे, संपूर्ण ग्रह योगा को देखते हुए मैं बात करूंगा अगस्त का महीना कामकाज, कारोबार, नौकरी, आर्थिक स्थिति, समाज, परिवार, शिक्षा, स्वास्थ्य के साथ विस्तार से कैसे रहेगा। सबसे पहले कारोबार, नौकरी, आर्थिक स्थिति। वृश्चिक राशि वालों के राशिपति मंगल देव लगन और छठे भाव के अधिपति और धन और पंचम भाव के स्वामी बृहस्पति देव के साथ सप्तम भाव में राज योग कारक स्थिति में संचरण कर रहा है। शुक्रदेव और बुधदेव लक्ष्मी नारायण योग दसम भाव में संचरण कर रहे हैं और सप्तम पूर्ण दृष्टि से सुख भाव को देख रहे। अगस्त का महीना कारोबार, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण बेहतर प्रदर्शन का अवसर दे रहा है। आर्थिक परेशानियां, मानसिक विपदाएं, बिना मतलब का तनाव जो आप स्वयं पैदा करेंगे तो अलग बात, वरना इस परेशानियां आपके पास नहीं रहेगी। पूर्णता नक्षत्र गणना लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। क्योंकि मैं आपको ये बात क्यों कही, क्योंकि आप तनाव को मोल लेते हैं। आप सवाल ही आप ही होते और सवाल के जवाब भी आप ही देंगे तो वृश्चिक राशि वालों आपके लिए परेशानी आएगी। वृश्चिक राशि का स्वभाव है क्वेश्चन स्वयं करते और सवाल आप, उसका जवाब भी आप देंगे। यदि ऐसा नहीं करेंगे तो ये महीना आपके लिए सफलताओं से भरा रहेगा। 16 अगस्त से दसम भाव के स्वामी सूर्यदेव स्वराशि में दसम भाव में दिग्बली अवस्था में संचरण करेंगे। सास पराक्रम यश कीर्ति में बढ़ोतरी, और बुधदेव शुक्रदेव दसम भाव में भी गोचर करेंगे। तो ये लक्ष्मी नारायण योग है। सभी ग्रह योग कारोबार में मनोनुकूल सफलता के साथ साथ धन के फलों में बढ़ोतरी का संकेत दे रहे। कारोबार संबंधी परेशानियों का निवारण होगा। कारोबार में मनोनुकूल साधनों की वृद्धि होगी। अपने सूझबूझ और अपने संतुलित दृष्टिकोण से आप व्यवसाय में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त करेंगे। मनचाहे लक्ष्य की प्राप्ति होगी। यदि आप नौकरी में तो सहकर्मियों का और उच्च अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिसके कारण आप, आप अपने कार्य को बड़ी सरलता से संपन्न करेंगे। पदोन्नति का अवसर मिलेंगे। आईटी सेक्टर में काम करने वालों के लिए महीना पूर्ण भाग्यशाली रहेगा। मनोनुकूल कारोबारी यात्राओं का नवीन परियोजनाओं में सफलता मिलेगी। नौकरी में बॉस मनोनुकूल सहयोग देगा। प्रमोशन और पदोन्नति हो सकती। कोई पारिवारिक पुश्तैनी व्यापार है तो इस महीने अच्छा लाभ मिलेगा। रोजगार के साधनों में बढ़ोतरी होगी। बेरोजगार से पीछा छुड़ेगा। नौकरी में किए गए आवेदन का लाभ मिलेगा। 22 अगस्त बुध वक्री अवस्था में कर्क राशि भाग्य स्थान में और 24 अगस्त शुक्र अपनी नीच राशि कन्या में 11वें भाव में संचरण करेंगे।
मां का अंतिम संता आपको संभालना होगा, रिश्तों को संभालना होगा। आसमान में उड़ना गुड़ना नहीं, लेकिन पैर जमीन पर रखना होगा। विलासिता पर अंकुश रखें। आप खुद ही सही है, इस पर भी थोड़ा सा स्वावलोकन करिएगा। पारिवारिक दृष्टिकोण से नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही, परिवार, पास पड़ोस और रिश्तेदार और अपनों के रिश्तों में सुधार होगा, जिसका लाभ कार्य क्षेत्र में अवश्य मिलेगा। संतान पक्ष से भी शुभ समाचार मिलने की संभावना नजर आ रही। फिर भी मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अपने स्वभाव में थोड़ा नरमी रखें, तलखी से बचे, अनावश्यक क्रोध नहीं करें, तलखी रिश्तों में कटुता ला सकती है। आप विवाहित है तो संतान सुख की संभावना नजर आ रही। यदि आप अविवाहित है तो विवाह संबंधी मसले हल होंगे। वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त का महीना पारिवारिक दृष्टिकोण से पूर्ण लाभ और खुशियों का संकेत दे रहा है। पिछली पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। परिवार के सदस्य आपसे प्रसन्न रहेंगे, आपसी सहयोग बढ़ेगा। पारिवारिक सदस्यों के लिए आप भी अपना पूरा समय और सहयोग प्रदान करेंगे। एक बहुत जरूरी बात, इस समय संतान पक्ष बहुत अनुकूल रहेगा, उनके साथ समय बिताने का अवसर भी मिलेगा। संतान की सफलता के लिए किए गए प्रयास लाभदायक रहेंगे और इस महीने आपका पूरा ध्यान आपकी संतान की ओर होगा। मैं युवा और विद्यार्थियों की बात करूं तो शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से, कामकाज के दृष्टिकोण, कारोबार के दृष्टिकोण, युवाओं के लिए, विद्यार्थियों के लिए ये महीना पूर्णतः लाभ और सफलता का संकेत है। उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों को मनोनुकूल सफलता पाने का जो सपना वो साकार होगा। पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर थोड़ा सा ध्यान दिया तो बहुत अच्छा रहेगा। शिक्षकों की बात सुननी पड़ेगी। शिक्षा और कैरियर में अच्छे रिजल्टों के लिए समझौतावादी नीति बड़ी राह राहत बड़ी आसान कर लेगी। यदि आप विज्ञान में हैं, कॉमर्स के क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हैं, तो सफलता में चार चांद लगेंगे। नक्षत्र गणना अच्छा संकेत। अकाउंट के क्षेत्र में रिसर्च करें तो लाभ मिलेगा। यदि आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दाखिला के लिए प्रयास करें, कदम बढ़ाई, सफलता आपका इंतजार करें। वृश्चिक राशि वालों के लिए, विद्यार्थियों और युवाओं के लिए अगस्त का महीना कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। अनुकूलता का संकेत है। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, मनोनुकूल परीक्षा परिणाम रहेगी, मान सम्मान और यश में वृद्धि होगी। यदि आप मैथमेटिक्स में, साइंस में है और मैथ आपके पास में, विद्यार्थियों को बहुत अच्छे लाभ मिलेगा। कैरियर के क्षेत्र में प्रयास युवाओं के लिए अच्छा प्रदर्शन का अवसर अगस्त का महीना है। हाँ, लापरवाही नहीं करें, रिश्तों में तो पवित्रता रखें, माँ बाप की आज्ञाओं का पालन करेंगे तो और अच्छा लाभ मिलेगा। नमो नारायण। ये था युवाओं के लिए, विद्यार्थियों के लिए, कामकाज, कारोबार, नौकरी सभी के लिए कि कैसा रहेगा परिवार के हिसाब से वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त का महीना। मित्रों, थोड़ी देर मेरे साथ रहिएगा, क्योंकि अगस्त के महीने में मैं उपायों का अद्भुत पिटारा लेकर आया हूं। लेकिन अभी मैं बताऊंगा कि अगस्त के महीने में भाग्य आपके पक्ष में कैसे करवट ले, अद्भुत उपाय है। मित्रों, 1 अगस्त से लेकर 19 अगस्त हर रोज शिव गायत्री यानी ओम तत्पुरुषाय च विद्महे महादेवाय च धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्, शिव गायत्री का जाप करते हुए जो सीजनल फल है इस समय, जैसे आम है, जामुन है, सीजनल फलों के रस से भगवान शिव का अभिषेक लगातार 19 दिन कर लीजिएगा। ओम तत्पुरुषाय च विद्महे महादेवाय च धीमहि तनु रुद्र प्रचोदयात्। शिव गायत्री का जाप करते सीजनल फलों के रस से भगवान शिव का अभिषेक करिए, कष्ट परेशानी दुखों से छुटकारा मिल जाए। अद्भुत है, करके देखिएगा नमना। और इस महीने हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान और अभिषेक के बाद ओम वीर ध्वजाय च विद्महे विघ्न हस्ताय च धीमहि तनु भूम प्रचोदयात्, इस मंत्र की 3 माला जरूर सुबह शाम कर लीजिएगा। भाग्य आपके पक्ष में कर लेगा और आपके सारे काम बनेंगे। नमना रहे। मैंने कहा ना उपाय बहुत बताऊंगा, लेकिन अब मैं स्वास्थ्य की चर्चा करूं। वृश्चिक राशि वालों अगस्त का महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण कुछ अच्छा संकेत नहीं दे रहा। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं, ऐसी बड़ी कोई परेशानी, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपकी भागदौड़, आपकी मेहनत, आप स्वयं अपने शरीर पर ध्यान नहीं देंगे, इस वजह से स्वास्थ्य को लेकर परेशानी आएगी। सर्दी, जुकाम, बुखार, पेट पीठ, सर्वाइकल, इन सारी चीज़ों को लेकर चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें, डॉक्टर को दिखाते रहें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब अगस्त का महीना आपके लिए अच्छा बीते तो इस महीने हर रोज अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जला के माँ भगवती के श्री विग्रह के आगे ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करना भी आपके लिए कल्याणकारी रहेगा। मित्रों साथियों, आपकी राशि वृश्चिक है, क्योंकि बहुत से लोगों ने, वृश्चिक राशि के बहुत से लोगों ने हमसे कहा कि साहब हमारे परिवार में सुख शांति नहीं, परिवार में कलह बहुत रहता है, मेहनत परिश्रम संघर्ष के बावजूद भी ना घर में बचत है, ना बरकत है, ना परिवार के लोग एक साथ बैठ पा रहे। हर रोज परिवार में अपनों के साथ कलह और तनाव रहता है। अपनों में मनमुटाव की वजह से घर में सुख शांति नहीं है। घर में सुख शांति कैसे हो, कुछ उपाय बता दें। मित्रों, श्रावण का महीना है और आपकी राशि वृश्चिक है, आपकी राशि वृश्चिक है, ये उपाय आपके लिए रामबाण है। 1 अगस्त से 19 अगस्त तक लगातार 19 दिन पारिवारिक सुख शांति, बरकत और बचत के लिए हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में भगवान शिव का श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। सर्वप्रथम पूजन के बाद भगवान शिव के शिवलिंग पर धतूरे के पत्ते या पुष्प अर्पित करें। किस मंत्र का जाप करते तो शिव गायत्री का जाप, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तनु रुद्र प्रचोदयात्, शिव गायत्री का जाप करते धतूरे के पुष्प अर्पित करें। तत्पश्चात जल में दूध और शहद मिलाकर रुद्री का पाठ करते हुए भगवान शिव का अभिषेक कर दीजिए। लगातार 19 दिन पारिवारिक सुख शांति और बरकत और बचत अवश्य आपके परिवार में रहेगी। बहुत से वृश्चिक राशि के मित्रों ने मुझसे सवाल किया कि daati maharaj बहुत पढ़े लिखे भी हैं, योग्य भी हैं, डिग्री की कोई कमी नहीं है, लेकिन कामकाज और नौकरी को लेकर बहुत परेशान है। क्या करें? मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, एग्जाम देते हैं, ना नौकरी लगती ना कोई कामकाज अच्छा मिला, कोई सुंदर उपाय। तो मित्रों, ये श्रावण का महीना है। वृश्चिक राशि के सभी भाई बहन श्रावण के महीने में 1 अगस्त से लेकर 19 अगस्त तक 108 बेलपत्र या श्रद्धानुसार बेलपत्र पर लाल चंदन से ओम नमो शिवाय लिखें और भगवान शिव का ध्यान करते हुए मृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए या शिव गायत्री का जाप करते हुए या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर लगातार 19 दिन ब्रह्म मुहूर्त में अर्पित कर दें तो नौकरी और कामकाज संबंधी परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। नमो नारायण। कुछ मित्रों ने मुझसे सवाल किया कि साहब वृश्चिक राशि को संतान सुख नहीं है, संतान संबंधी परेशानियां बहुत है, क्या करें? यदि संतान को सफलता नहीं मिल रही, संतान के कामकाज में रुकावट आ रही है, या संतान का विवाह नहीं हो रहा है, या संतान पढ़ाई में कमजोर है, तो वृश्चिक राशि वाले सभी भाई बहनों के उपाय बड़ा काम आएगा। क्या करना है? पहले तो 1 अगस्त से 19 अगस्त तक निरंतर ओम वीरभद्राय नमः इस मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर या तो गुलाब के पुष्प या कमल के पुष्प निरंतर अर्पित करें। तत्पश्चात हर रोज संतान संबंधी परेशानी से निवारण के लिए ये 19 दिन भगवान शिव को पंचमेवा गुड़ और चावल का भोग लगाइए। तत्पश्चात गन्ने के रस से रुद्री पाठ करते भगवान शिव का अभिषेक कर दीजिए। लगातार 19 दिन ये उपाय करिएगा, संतान को सफलता मिलेगी। या आपको संतान सुख नहीं है तो महादेव की कृपा से आपके घर में किलकारियां जरूर गूंजेगी। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, वृश्चिक राशि वालों के लिए अगस्त 2024 का महीना कैसा रहेगा? नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन था। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शक, न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए।
और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।